हेलो डियर्ज, आटोकेड के इस विडियो में हम दो कमांड्स के बारे में बात करेंगे, कमांड जो पहले हम डिसकस करेंगे वो है डिवाइड और सेकंड पार्ट में जो हम डिसकस करेंगे वो हमारी कमांड है मायर, divide command हम अपने किसी भी line को या circle को equal part में divide करने के लिए use करते हैं या अगर हमने उसे equal part में divide करके उसके उपर कोई block insert करना हो तो उसके लिए भी हम divide command यूज करते हैं ये मेरे पास एक line है जो के मारी road की boundary line है हमें इस line के उपर equal parts में ये जो trees हैं 20 tree इसके उपर लगाने हैं उसके लिए हम divide command यूज करेंगे divide command को access करने के लिए आपके पास दो options है पहला है कि आप ribbon के home tab में जाएं draw panel में ये drop down पे click करें ये first row में second last icon है divide अगर आप इसके उपर click करेंगे तो देखें command हमारी active हो चुकी है अब यहां पर हमको message आ रहा है कि select object to divide तो मैं ये line को select करता हूँ देखे message आ रहा है enter number of segments are blocks पहले हम देखें कि अगर हमने इसे segment में divide करने तो वो किस तरह करते हैं उसके बाद हम इसके उपर block insert करेंगे तो हमें इसे 20 segments में करने तो मैं यहां पर 20 लिखके enter करता हूँ यह देखें यह 20 equal part में divide होगी है और हर part के start और end पे हमारा जो point है वो लग गया है यह था कि हम इसके उपर divide करके point किस तरह लगाते हैं अब यह है कि अगर आपने इस तरह का कोई block insert करना है किसी line के उपर यानि आप किसी road पे काम कर रहे हैं और आप उसके sides पे tree जो है वो insert करना चाहते हैं divide command के लिए जो अटो का shortcut की है वो है div div लिख के enter करें same message आ रहा है select object to divide again मैं इसी line को select कर रहा हूँ पहले हमने देखें जब यह message आया था कि enter number of segment तो यहां पे number of segment इंटर कर दिया था अब हम number of segment इंटर नहीं करेंगे यहां से हम block का option लेंगे इसके उपर आप click भी कर सकते हैं और अगर keyboard से b लिख के enter करेंगे तो भी आपका block का option active हो जाएगा मैंने b type करके enter किया है तो देखें अब message आ रहा है कि enter name of block to insert हमारे पास यह जो ना block है इसको मैंने जो name दिया है वो है 3-101 3-101 लिखके हम enter करेंगे second message आ रहा है align block with the object yes उसके बाद आ रहा है number of segment तो हमें कितने segments में यह चाहिए 23 हमने इस पे place करने है तो मैं यहां पे 20 कर रहा हूँ enter यह देखें वो तुमाम location जहां पे पहले जब हमने इसको divide करके point लगाये थे same इनी location पे हमारे tree जो है वो insert हो गए है यह था हमारा divide command अब हम बात करेंगे mayor के बारे में mayor command हम उस वक्त यूज़ करते हैं जब हमको जो points हैं या जो blocks हैं वो एक specific distance पे जाईए इसको जब हमने divide किया है तो मैं यह नहीं पता था कि इसका center to center distance क्या है क्योंकि हमने just total line को equal parts में divide कर दिया था लेकन अब इस line पे हम चाहते हैं कि हमारे tree का जो center to center distance है वो 20 meter हो तो उसके लिए हम mayor command यूज़ करेंगे mayor के लिए भी same आप draw में जाएं यहां से ये last icon है mayor इस पे click करेंगे तो आपकी command जो है वो active हो जाएगी इस पे भी हम point भी insert कर सकते हैं जैसे select object तो मैं इसको select करता हूँ देखे select करने के बाद आ रहा है के specify length of segment यहां पे हमने divide किया था तो number of segment थे अब हमारे पास है length of segment तो मुझे जो length of segment रखनी है वो 25 रखनी है देखे मैंने 25 लिखके enter किया है तो यह देखे हमारे हर 25 meter पे यह जो points है लग चुके है अब हमने यह block insert करने यानि अगर आपको point नहीं चाहिए आपको block चाहिए उसके लिए भी मैयर की जो shortcut command है वो है meas अब meas लिखेंगे तो यह देखें command हमारे पास आगी है enter कर देंगे same देखें again option आ रहा है select object तो मैं इसको select करता हूँ again अब हम इसको number of नहीं देंगे block के option में जाएंगे पहले हमने b लिख के enter किया था अब मैं यहां पे click करता हूँ तो देखें यहां पे आ रहा है enter name of the block तो block name है 3-101 आपने जो भी अपने block को name दिया होगा आप वो name यूज़ करेंगे enter align block with object yes specify length of segment मुझे जो center to center distance चाहिए वो 25 चाहिए लेखके enter यह देखें हर 25 meter पे हमारे tree जो है enter हो चुके हैं अगर मैं इसको measure करता हूँ यह देखें यहां से मैं इसको अगर track करके center पे लेए हूँ यह देखें 25 meter पे मेरे जो trees हैं insert हो चुके हैं यहां पे जहां हमने divide किया था देखें यहां पे इसने equal parts में divide करके tree insert कर दिये थे यहां पे हमें equal parts नहीं हमें अपनी मर्जी का specific distance चाहिए था उसके लिए हमने measure command यूज की यह था हमारा आज का वीडियो next वीडियो में इसी तरह के एक और command के साथ आपके साथ होंगे तो next वीडियो तक के लिए good bye see you